हेलो दोस्तों, आप कैसे हैं? और मैं विजय कुशवाहा और आप ये फसल देख रहे हैं, ये मिर्च की फसल है। और ये मिर्च की फसल ये नुन्हेम्स कंपनी की US 917 वैरायटी है, जो कि ये पतली वैरायटी है, जिसको हम hot paper भी बोल सकते हैं। तो ये US 917 वैरायटी ये लगी हुई है और ये वैरायटी हमारे यहाँ पर काफ़ी क्षेत्रफल में की जाती है। और हमारे यहाँ पर जो पतली मिर्चें हैं, पतली मिर्चों में अधिकतर US 917 की वैरायटी ही लगाई जाती है। इसकी यहाँ पर मार्केट वैल्यू भी काफ़ी अच्छी है और मार्केट में भी इसकी काफ़ी डिमांड रहती है US 917 वैरायटी की। तो यहाँ पर अधिकतर US 917 वैरायटी ही लगाई जाती है, जो कि ये नुन्हेम्स कंपनी की ये वैरायटी है। इसकी बुआई लगभग 6-7 जुलाई को इसकी बुआई की गई थी नर्सरी में और इसकी जो ट्रांसप्लांटिंग है वो लगभग 1-2 अगस्त को इसकी ट्रांसप्लांटिंग की गई थी। ट्रांसप्लांट करने के बाद इसमें तुरंत ड्रेंचिंग की गई और ड्रेंचिंग करने के बाद इसमें स्प्रे भी लगाई गई। तो काफ़ी अच्छी फसल खड़ी हुई थी, लेकिन वो बरसात हो गई, काफ़ी तेज़ बरसात हुई थी, उससे काफ़ी नुकसान हुआ था हमारे यहाँ पर। तो उसकी वजह से थोड़ा फसल लेट भी हो गई हैं, फसलें पिछड़ भी गई हैं, सभी फसलें पिछड़ी हैं। और मिर्च की यहाँ पर खेती भी की जाती है, तो मिर्च की सभी वैरायटियाँ पिछड़ गई हैं और उनकी जो पैदावार है वो थोड़ा लेट हो गई है। और यहाँ पर ये देख रहे हैं, ये US 917 वैरायटी है, जो कि ये नुन्हेम्स कंपनी की है और इसकी जो फसल की गई है वो क्यारियों में ही की गई है और हमारे यहाँ पर इसकी फसल अधिकतर क्यारियों में ही की जाती है। और क्यारियों में इसकी पौधे से पौधे की दूरी लगभग 1.5 फीट की रखी जाती है और लाइन से लाइन की दूरी भी लगभग 1.5 फीट ही रखी जाती है। और इस समय ये आप देख रहे हैं काफ़ी अच्छी स्थिति में पौधे चल रहे हैं और फ्लावरिंग और फ्रूटिंग स्टेज पर है और लगभग 1-2 तुड़ाई हो भी चुकी हैं। इसकी जो तुड़ाई है, इसकी तुड़ाई यदि आप 1-2 अगस्त को इसकी ट्रांसप्लांटिंग कर देते हैं तो 15 सितंबर के समथिंग इसकी तुड़ाई स्टार्ट हो जाती है। लेकिन इस साल बरसात की वजह से थोड़ा तुड़ाई इसकी लेट स्टार्ट हुई है और अब इसकी तुड़ाई हो रही है, बरकरार इसकी तुड़ाई हो रही है और अभी एक तो एक या दो तोड़ हो भी चुकी हैं और आगे भी इसकी तुड़ाई होती रहेंगी। और ये वैरायटी ऐसी है कि ये वैरायटी इस समय भी चल रही है, ये इस समय भी प्रोडक्शन दे रही है और इस समय लगभग दिसंबर तक इसका प्रोडक्शन चलता रहेगा और दिसंबर के बाद थोड़ा प्रोडक्शन इसका कम हो जाएगा, लेकिन उधर फरवरी के महीने से फिर इसमें प्रोडक्शन होना स्टार्ट हो जाएगा और मार्च और अप्रैल और मई, मई के महीने तक ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्शन ये वैरायटी देती है। और इसी समय की जुलाई के महीने की लगी हुई ये वैरायटी उस समय भी काफ़ी अच्छा प्रोडक्शन देती है।
तो ये वैरायटी हमारे यहाँ पर अधिकतर क्षेत्रफल में की जाती है। पतली मिर्च में इसका फल है वो अट्रैक्टिव भी होता है और मध्यम साइज़ का होता है, न ज़्यादा बड़ा होता है न ज़्यादा छोटा होता है। और हमारे यहाँ पर मंडियों में इसकी काफ़ी पकड़ है और अच्छी रेटों में ये बिकता है। और वैरायटियाँ भी पतली में आती हैं, उनकी अपेक्षा ये एक दो रुपये महंगा ही बिकता है। तो ये वैरायटी हमारे यहाँ पर काफ़ी लगाई जाती है। और जो यूनाइटेड जेनेटिक्स की जो यू जी छियासठ जीरो नौ वैरायटी आती है उसकी अपेक्षा इसका पौधा कम बढ़ता है, पैदावार अच्छी देता है। और यू जी छियासठ जीरो नौ का पौधा लगभग कम से कम साढ़े तीन फीट का हो जाता है और लगभग चार फीट का भी हो जाता है यू जी छियासठ जीरो नौ वैरायटी का पौधा। तो यू जी छियासठ जीरो नौ वैरायटी से इसका पौधा थोड़ा कम बढ़ता है, पैदावार अच्छी देता है और जल्दी पैदावार देने लगता है। यू जी छियासठ जीरो नौ की अपेक्षा ये पैदावार लगभग पाँच सात दिन पहले जल्दी स्टार्ट कर देता है। तो आप इस वैरायटी को लगा सकते हैं, अच्छी वैरायटी है हमारी। तो ये रही US-917 variety, तो आप देखते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। जय जवान जय किसान।